हेलो दोस्तों वेलकम बैक माई यूटूब चैनल कैसे वह आप अच्छे होंगे और दोस्तों आज मैं आपके लिए लिगाया हूँ एक नही रेस्पी आज हम बनाने वाले हैं इटालियन टमाटो सोस तो दोस्तों तैयार है यह हमारे टमाटर है और इसमें हम डालने वाले हैं लीच, सेली, कैरोड, ओनियन और दोस्तों हम जब इटालियन टमाटो प्लाती बनाते हैं तो हम यूज करते हैं यह इटालियन फिल्ट टमाटो और इसके साथ हम डालने वाले हैं टमाटो प्यूरी, टमाटो पेस्ट, बहुत सारे एटम्स हम इसमें डालने वाले हैं और हम इटालियन टामाट्रो स्योस तो दोस्तों तइयर है को तो दोस्तों सब से पहले सो अच्छे से टामाटर लेते हैं और शốt मैचना उलएемся काट देते हैंब फैर के वाद धीया को पिछने वाले च्छे åर्ट में है तो दोस्तों तो दोस्तों हमने इस तरह से यह टमाटो सोस पीश चुके हैं इस तरह से और अब हम पीशने वाले हैं यह टमाटो पिलाती तो दोस्तों इस तरकार से हमने यह टमाटो पिलाती पीड़ी टमाटर हमने पीश चुके हैं तो दोस्तों बने रहे वीडियो के साथ वीडियो बहुत अच्छी होने वाले हैं अब हम आगे आपको बताने वाले हैं हम आगे और किस तरह से अच्छी से अच्छी टमाटो सोस बनाने वाले हैं देखो इसके लिए हम करने वाले हैं अब चौप लीक कैंसे ली कारोट ओनियन और गार्लिक तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा ये लीक, शेली, ओनियन, गार्लिक, कैरोट चौप हो चुका है इस तरह से हम इसको चौप कर देते हैं और अब हम बनाने वाले हैं टमाटो सॉस तो दोस्तों हमारी ये सब एक क्वांटिटी होनी चाहिए जैसे हमने 200 ग्राम लीक्स काटा तो 200 ग्राम सिली, 200 ग्राम कैरोट, 200 ग्राम ओनियन, 200 ग्राम गालिक इस तरह से हम जितना भी सोच बना रहे हैं उसकी एक रेस से होनी चाहिए चाहिए 100 ग्राम बना रहे हैं, 200 ग्राम बना रहे हैं, 200 ग्राम ऐसे एकल क्वांटिटी इसकी जो हम इसमें डाल ले हैं, वो इकल क्वांटिटी होनी चाहिए तो दोस्तों हम डालने वाले हैं इसमें इस तरह से ओली ओल, ये हमारा ओली ओल इसमें डाल चुका है, ये हम इस तो दोस्तों अब हम दाने वाने इसमें ये सारा बेग टेवल टीक सेली ओनियन कैरोट तो दोस्तों अब हम इसको भी फ्राइ करेंगे अच्छी तरह से भूलेंगे इसको भी इसका भी थोड़ा ब्रॉन कलर आजाएगा तो इस तरह से इसको भूंदे रहेंगे तोड़ा सा दोस्तों इस तरह से हमारा ये ब्रॉन हो चुगा देखो क्या नाइस ब्रॉन कलर आया है इस तरह से हम इसको ब्रॉन करते हैं कर दोस्तों अब हम इसमें आड़ करने वाले हैं टमाटो पीसे हुए इस तरह से टमाटो पिलाती पीसी हुई है वह हम इसमें आड़ करने वाले हैं इस तरह से और दोस्तों अब हम इसमें डालने वाले हैं टमाटो प्यूरी इस परकार से हम इसमें टमाटो प्यूरी आड़ कर देते हैं ओ दो दोस्तों अभी हम यहाँ यहा बेर्ढ़ा सोस बना रहे हैं आप जितना सोस बना चाहते हो इतना टमाटो कुरी इसमें टिसे हम ने अभी पांड़र जयूंगए हैं इसमें डाल रहेँ दो टो मड़ाना रहे हैं तो दो लिटर एगिजर बना रहा है तो यह की यह की कि भी डाल सकते हो कम क्यूरी भी डाल सकते हो आप इस तरह से बना सकते हो और दोस्तों आब हम इसमें करने वाले सिजनिंग यह हमने इसमें डाला सॉल्ट यह हमने इसमें डाला चिल्ली फ्लैक्स और हम इसमें डालते हैं और इगिनो दोस्तों आभी इसमें हम आड़ कर रहे हैं सुगर सुगर हम इसमें इसलिए एड़ करते हैं कि ताकि हमारे टमाटो का बैलेंस अच्छा बने यह ज्यादा खटा नहों इसलिए हम इसमें सुगर एड़ करते हैं और दोस्तों अब हम इसमें एड़ करने वाले तमाटो पेस्ट वो तमाटो पेस्ट स्था एड़ करते हैं इसमें एड़ेंगे थोड़ा सा वाली आए और हम इसमें दादेंगे टमाटो पेश्ट तो दोस्तों हम टमाटो पेश्ट को तेल में इस तरह से घूंते हैं अच्छी तरह से और ढूनने के बाद में इसमें अक्छा सागा और यह बहुत है इसका कैस्त बहुत अच्छा है यह बहुत अच्छा टेस्टिस के इंदल लता है मनाने में तो यह बहुत अच्छी कारगड़ चीज है हमारी टोमाटो सोस होद अच्छी से अच्छी बनने वाली है तो दोस्तों यह डाला हमने इसमें टोमाटो पेस्ट और इस तरह से हमारी टोमाटो सोस पत रही है और दोस्तों अब हम इस टोमाटो सोस को एक गंड़े तक धीमी आज में पका दे रहेंगे हमारी सोस कमज़गम एक गंड़े में बनके अच्छी तरह से त्यार हो जाएगी और यह है हमारी इटालिन टोमाटो सोस जो कि हम पीजा पास्ता में यूज करते हैं यह हमारी पास्ता सोस पीजा सोस बनके इड़म रेडी हो चुकी है तो इस तरह से हम बनाते हैं टमाटो सोस आप लोग भी इस तरह से टमाटो सोस बना सकते हो अच्छी अच्छी पिसम्चे बना सकते हो आपको हमारी ये रेस्पी कैसी लगी तो दोस्तों आगे शेयर लाइक कमेंडमेंट सस्ट्राइब करते रहें और फिर हम मिलते रहेंगे न नहीं नहीं रेश्पी लाते रहेंगे नहीं नहीं सोस बना के आपको दिखाते रहेंगे तो दोस्तों आप हम बनाने वाले पास्ता पीजाम मारिकेटा जो केस्ट के लिए इंटर्म रेडी है और दोस्तों आप हम बनाने वाले रेट सोस पास्ता जो की समधास है कर दो Zi कि अपूड़ पस्धोड़たい थ्यओ प्रोज़ कि अभी दो कि आपार रहरो कियो ने को दोर भाटबू दो अ yum 5 नग तोर वो ये और फीमा आप आप किनगी में इसापाउ ज़िए खं़ से दिए हम इसने ज़ने काया नन somehow आपit, आप ए करेगां टोर वो टो ए काया नैक टूर ए कस्षय को पाट. यह हम इसमें सिर्वी कटें हैं और यह डाला में इसमें पास्ता और दोस्तों यह बन गया हमारा रेट सोस पास्ता दुन तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा पास्ता बन के बिल्कुत तयार हो गया है तो दोस्तों मिलते हैं फिर इंद्रेस्ट वीडियो में नहीं रेस्मिके साथ तब तक लिए बाइबाई बाइबाई बंक्यू वेरी मच्च